गुड मॉर्निंग बच्चा लोग, तो कैसे हैं आप सभी लोग। Welcome back to my channel JRM Education Hub. तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी और आज हम आपको अपडेट देने वाले हैं जो cbse ने अभी कुछ दिन पहले ही क्या किया है, आउट की है अपडेट, ठीक है। तो आज की जो अपडेट है बेटा वो है एडमिट कार्ड से रिलेटेड। तो बच्चों के बहुत सारे सवाल आ रहे थे कि एडमिट कार्ड कब आने वाला है, किस तरीके से आने वाला है, किन बच्चों को एडमिट कार्ड मिलने वाला है और किन को नहीं मिलने वाला है। तो हम आपकी सारी कंफ्यूजन को आज दूर करेंगे और आपके हर सवाल का जवाब आज हम देने वाले हैं, ठीक है बेटा। तो शुरुआत करने से पहले एक बार फिर कहूँगा कि चैनल को subscribe कर लीजिए, वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर कर दीजिए, ताकि जो इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच रही है वो आपके दोस्तों के, आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं और जितने भी बच्चे हैं उन सभी तक बच्चा लोग ये इन्फॉर्मेशन पहुंचनी चाहिए, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं, एक बार थम्स अप कर देंगे सभी लोग, एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। और हाँ, चैनल को subscribe कर लो, पहले subscribe कर लो फिर शुरुआत करते हैं जल्दी। चलो चलो बच्चा लोग, तो सभी लोग देख लें, देखो कितना अच्छी तरीके से बोर्ड सजाया है मैंने, है ना। तो एडमिट कार्ड की जो अपडेट है उससे रिलेटेड जितने भी आपके सवाल हैं वो हम सारे क्लियर करने वाले हैं, ठीक है। तो आपके लिए खुशखबरी आ चुकी है। जो बच्चे बहुत ज़्यादा टाइम से इंतज़ार में थे ना, कहते इंतज़ार में कि भैया कब आ रहे हैं एडमिट कार्ड, कब आ रहे हैं एडमिट कार्ड, कब आ रहे हैं एडमिट कार्ड। तो बच्चों आप लोगों को बता दूं कि आपके एडमिट कार्ड cbse ने रिलीज़ कर दिए हैं और आपके स्कूल में आपके एडमिट कार्ड आ चुके हैं, ठीक है। अब बात ये होती है कि स्कूल वाले एडमिट कार्ड देंगे किस किस बच्चे को और किसको नहीं देने वाले हैं, तो वो आप लोगों का डाउट होगा, ठीक है। तो वो आपको क्लियर करने वाले हैं। तो बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जिनकी अटेंडेंस वगैरह प्रॉब्लम हुई होगी, क्या अटेंडेंस कंप्लीट नहीं होगी, तो स्कूल वाले क्या कर सकते हैं, स्कूल वाले कर सकते हैं बेटा कि आपसे कुछ पैसे वगैरह मांग सकते हैं, कुछ मनी मांग सकते हैं, कुछ कह सकते हैं कि आपकी अटेंडेंस कंप्लीट नहीं थी, cbse को, cbse को आपके अटेंडेंस 75% चाहिए, तो आप क्या करें। तो हो सकता है आपसे कुछ डिमांड करें वो पैसे वैसे की, लेकिन अगर आप पैसे नहीं देते हैं तो ऐसा कोई रूल नहीं है। स्कूल वाले अपनी तरफ से cbse ने ऐसा कुछ रूल नहीं किया कि आप पैसे वगैरह लीजिए, कोई फ़ाइन लीजिए, तो ऐसा नहीं है। हाँ, अगर अटेंडेंस की प्रॉब्लम थी तो आप एक मेडिकल वगैरह क्या कर सकते हैं, सबमिट कर सकते हैं स्कूल में, और इसके बाद आपको एडमिट कार्ड मिल जाएगा। अब कुछ बच्चों के जिनके मार्क्स कम आए थे प्री बोर्ड में, चाहे प्री बोर्ड 1, बहुत से स्कूलों में क्योंकि ऐसा है कि एक ही प्री बोर्ड लिया गया है, बहुत से स्कूलों में दो प्री बोर्ड लिए गए और बहुत से स्कूल में 3 या 4 भी प्री बोर्ड हो चुके हैं, ठीक है। तो उन बच्चों के लिए जिनके प्री बोर्ड्स में कम मार्क्स आए हैं या फेल हो चुके हैं, ठीक है, तो मैं उन बच्चों को बताना चाहता हूं कि जो बच्चे डर रहे हैं, स्कूल वाले कह रहे थे कि एडमिट कार्ड नहीं देंगे क्योंकि अभी तो बच्चों के प्रैक्टिकल चल रहे हैं, ठीक है, टेंथ हो चाहे ट्वेल्थ वाले हो, सबके प्रैक्टिकल अभी क्या हुए हैं, कंटिन्यू चल रहे हैं, ठीक है। तो जिन बच्चों के प्री बोर्ड्स में कम मार्क्स आए थे, जो फेल हो गए थे, तो वो बच्चे डर रहे थे कि स्कूल वाले आपको एडमिट कार्ड देंगे या नहीं देंगे। तो आपको एडमिट कार्ड मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि एडमिट कार्ड cbse की तरफ से ऐसा कोई रूल नहीं बनाया गया है, ना cbse ने ऐसा कोई अपडेट किया है कि किन को एडमिट कार्ड नहीं देना है। एडमिट कार्ड आप सभी को मिलने वाला है। बस बात यह है कि अगर आपके अटेंडेंस वगैरह कंप्लीट नहीं है तो वो आप कंप्लीट करके या फिर मेडिकल वगैरह सबमिट करके आप उसे पूरी करवा सकते हैं, ठीक है। और दूसरी बात जो मैंने बताया अभी, अगर प्री बोर्ड में आपके मार्क्स कम हैं, ठीक है बच्चा लो, अगर आपके प्री बोर्ड मार्क्स कम हैं तो कोई बात नहीं है, लेकिन आपको एडमिट कार्ड मिलेगा, ठीक है। तो आप प्री बोर्ड के मार्क्स से आपको कोई भी डर नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये कोई भी रीज़न नहीं होने वाला है एडमिट कार्ड को ना देने का। तो मैं वही बता रहा था कि एडमिट कार्ड आपके आ चुके हैं और आपके स्कूल वाले जो हैं अब स्कूल में आपके एडमिट कार्ड प्रिंट हो रहे होंगे, वो भी जो भी होते हैं, फिर उनकी प्रोसेस भी होती है ना, वो डायरेक्टर साइन वगैरह, प्रिंसिपल साइन वगैरह होते हैं एडमिट कार्ड वगैरह पे, तो वो आपके प्रिंसिपल साइन वगैरह होंगे और अब आप जाके क्या कर सकते हैं, एडमिट कार्ड ले सकते हैं। और अब लास्ट बात आती है ये कि बहुत से बच्चों की फ़ीस वगैरह जमा नहीं होती है, सबमिट नहीं करते हैं, जो बच्चे टाइम से फ़ी वगैरह जमा सबमिट नहीं करते हैं तो उनका क्या हो, तो अगर फ़ी आपकी कंप्लीट नहीं है तो स्कूल वालों का ऐसा कोई रूल नहीं है और ना उनको ऐसा कोई राइट है कि आपकी फ़ीस, आपकी फ़ी की वजह से वो आपका एडमिट कार्ड ना दें, ठीक है। लेकिन अगर जितना पॉसिबल हो कि आप अपनी फ़ी वगैरह सब कंप्लीट कर दीजिए, जितनी भी है, जो, जो भी आपकी ड्यूज़ वगैरह बचे हुए हों, जो आपकी ड्यू हों वो सारे उनसे कंप्लीट कीजिए, ठीक है। और जितना भी जो भी जो प्रॉब्लम है स्कूल की वजह से, अगर आपको एडमिट कार्ड देने में आनाकानी कर रहे तो बेटा आपका फ्यूचर का सवाल है, तो आप किसी ना किसी तरीके से आराम से एडमिट कार्ड ले लीजिए, ठीक है। यही एक खुशखबरी थी, यही एक अपडेट देनी थी आपको, जो cbse ने एडमिट कार्ड हैं वो रिलीज़ कर दिए हैं, आपके स्कूल में एडमिट कार्ड आ चुके हैं, तो आप लोग जल्दी जल्दी जाकर एडमिट कार्ड ले लीजिए, क्योंकि अगर ये सोच रहे हो आपकी एक दो दिन पहले जाएंगे एडमिट कार्ड लेने तो उस समय हो सक-, हो सकता है कुछ प्रॉब्लम हुई, कुछ प्रॉब्लम हो जाए एडमिट कार्ड में कुछ भी, तो अभी आप कंप्लेंट कर सकते हैं कुछ, ठीक है। आप cbse को नोटिस लिख सकते हैं कुछ, लेकिन अगर आप उसी टाइम लेने जाएंगे तो हो सकता है आगे पीछे आपके एग्जाम वगैरह में कुछ प्रॉब्लम हो जाए, ठीक है। तो आप अभी जाकर चेक कर लीजिए, अभी से एडमिट कार्ड ले लीजिए, ताकि आ, आ, जब आपका एग्जाम हो तब आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो अब जितनी भी प्रॉब्लम्स होंगी आपकी सारी अभी से सॉल्व हो जानी चाहिए। और क्योंकि आपको पता है कि अगर आप एक दो दिन पहले लेने या फिर क्या कहते हैं आज एग्जाम है उससे एक दिन पहले लेने जा रहे हैं, कल एग्जाम है आज लेने जा रहे हैं, तो ऐसा ही होता है कि हो सकता है और बच्चे भीड़ लगी हो, ठीक है, स्कूल का टाइम हो जाता है, फिर आपको एडमिट कार्ड ना मिले, फिर आप उसके बाद सुबह भागें जिस दिन एग्जाम है, तो फिर आपकी क्या होती है प्रिपरेशन में प्रॉब्लम हो जाती है, फिर आप थोड़े टाइम मेंटली क्या हो जाते हैं, थोड़े से आप परेशान हो जाते हैं, तो इस तरीके से फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि एडमिट कार्ड अभी दो, अभी एक या दो दिन बाद ले लीजिए, एग्जाम 15 से पहले पहले आप एग्जाम से पहले क्या कहते हैं वैसे एग्जाम जो होंगे फिफ्टींथ के बाद ही है मोस्टली, क्योंकि फिफ्टीन से मोस्टली बच्चों के एग्जाम नहीं है, वो सिर्फ लैंग्वेज पेपर हैं जो कुछ जैसे मराठी वगैरह पंजाबी वगैरह होते हैं ना, वो एग्जाम वगैरह हो जाते हैं शुरुआत में, ठीक है। बाकी जो आपके मेन एग्जाम है वो शायद ट्वेंटी के बाद ही, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव इस तरीके से ही है बाद में, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो एडमिट कार्ड फिफ्टीन या फिफ्टीन से पहले पहले आप ले लीजिए, ठीक है, ताकि आपको एग्जाम वाले दिन जब आपका एग्जाम हो तो उस टाइम पर आपको कोई भी प्रॉब्लम या कोई भी प्रॉब्लम को आपको फेस ना करना पड़े, ठीक है बच्चा लोग। तो वही, और दूसरी बात, अब एडमिट कार्ड भी आ चुके हैं, अब तो सारी जो हदें थी, सारा जो टाइम था, सब कुछ खत्म हो चुका है। तो अब वो टाइम चल रहा है कि आपके पास सिर्फ और सिर्फ रिवाइज करने का टाइम। अगर आप ये सोच रहे हैं कि कुछ नया पढ़ लें तो फिर आपके पास वो टाइम नहीं है बच्चा लोग, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, सिर्फ वही पढ़ना है जो आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मटेरियल है, और जो आपने नोट्स वगैरह बना रखे हैं अपने, उनसे उस उनसे पढ़िए और ये स्ट्रेटजी बना लीजिए कि आपको पर डे दस से बारह घंटे पढ़ना ही पढ़ना है, तभी आपका कल्याण हो सकता है, कुछ अच्छा हो सकता है, ठीक है। अगर आप चाहते हैं अच्छा मार्क्स आए आपका और अच्छा रिजल्ट बने, ठीक है, एडमिट कार्ड क्या जाने से नहीं है कि आपके लिए खुशखबरी है, खुशखबरी तब आएगी जब आपका एग्जाम अच्छा जाएगा, ठीक है। तो ये तो आपके लिए एक तरीके से एडमिट कार्ड आ गया, तो अब थोड़ी सी बच्चों के अंदर ना डर बैठ जाता है कि अब तो एडमिट कार्ड आ गया, एग्जाम आ गया। डरने की बात नहीं है बेटा, अगर मेहनत और लगन से काम करेंगे और हार्ड वर्क करेंगे और अगर अच्छी तरीके से पढ़ाई करेंगे, ठीक है, तो पक्का है कि आपका अच्छा रिजल्ट ही बनेगा, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलो तो बच्चा लोग आज के लिए इतनी इन्फॉर्मेशन काफ़ी है, यही आपको बताने आए थे। फिर class 10th की बात हो या ट्वेल्थ की बात बात हो, दोनों के एडमिट कार्ड रिलीज हो चुके हैं, अपने जाके स्कूल से एडमिट कार्ड ले लीजिए, ठीक है। जो भी प्रॉब्लम है स्कूल की तरफ से, अटेंडेंस की हो, प्री बोर्ड्स की हो, फीस की हो, या जितनी जो भी प्रॉब्लम हो, उन सबको सॉल्व करके, ठीक है, क्या कर लीजिए, अपना एडमिट कार्ड ले लीजिए, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए एडमिट कार्ड लेना, क्योंकि बिना एडमिट कार्ड ना तो आप एग्जाम दे सकते हो और ना ही आपका कुछ, ना तो आपको पेपर मिलने वाला है फिर, ठीक है। तो एडमिट कार्ड जाकर ले लीजिए। मेहनत तो लगन से काम कीजिए, हार्ड वर्क कीजिए अगर अच्छा मार्क्स चाहते हैं, ठीक है। और हमारे यहाँ मैंने जितना भी इंपॉर्टेंट मटेरियल class 12th के फिजिक्स का वो मैंने अपडेट कर दिया है, उसकी प्लेलिस्ट बना दी है, ठीक है। तो आप जाकर हमारे channel JRM Education Hub पर चैनल को subscribe करके उस प्लेलिस्ट को चेक कीजिए और जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जितना भी इंपॉर्टेंट मटेरियल है वो जाकर आप उसका फ़ायदा लीजिए, ठीक है बेटा। चलिए चलते हैं, आज वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो, ठीक है। चैनल को subscribe कर लेना, ठीक है बच्चा लोग। थैंक यू सो मच आप सभी को।